स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा learning platform that is Commerce Easily पे। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए Class 12 का one shot for accountancy. One shot बोले तो एक ही लेक्चर में पूरा का पूरा चैप्टर क्लियर। अब आप लोगों को इस बात की आदत हो चुकी है क्योंकि पहला चैप्टर जितेंद्र सर ने बहुत अच्छे से फंडामेंटल्स ऑफ पार्टनरशिप आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिया है। आप लोगों को पार्टनरशिप की बारीकियों के बारे में जो कुछ समझाना था एकदम तुरंत तुरंत उन्होंने बता दिया। सेकेंड चैप्टर यानी change in profit sharing ratio among the existing partners मैं आप लोगों के लिए लेके आया और वहां हमने देखा कि क्या क्या एडजस्टमेंट्स हमें करने होते हैं जब भी there is a reconstitution of the partnership. गौर फरमाइएगा, पार्टनरशिप यानी partnership agreement में जब भी कोई चेंज होगा तो हमें किन किन एडजस्टमेंट्स पे गौर फरमाना होगा, किन किन एडजस्टमेंट्स पे ध्यान देना होगा, ये मैं आप लोगों के लिए लेके आया था one shot chapter number 2। अब आज आपके लिए मैं लेके आया हूं, मैं आपके सामने उपस्थित हूं, क्या मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए chapter number 3, that is admission of a partner. जी हां, अगर पार्टनरशिप फर्म में हमें जरूरत महसूस होती है कि यार अब एक नया पार्टनर और लेके आना चाहिए, तब हमें किस किस तरह के Accounting Treatment से डील करना होगा, किस किस तरह से Accounting ट्रीटमेंट्स को अपनी बुक्स में दिखाना होगा, ये हम आज के One Shot में समझने जा रहे हैं। कहने का मतलब एक ही स्पीड पे, एक ही फ्लो में, एक ही शॉट में एडमिशन से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स, सारी क्वेरीज और सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स मैं क्लियर करने वाला हूं। ऑलराइट, तो तैयार हैं आप लोग? Let us start with our one shot for chapter number 3, admission of a partner. तो सबसे पहले बात करते हैं the need for admission of a partner. क्यों जरूरत है हमें? सीधी सीधी बात बताओ मुझे। The first thing that I would like to know is need for a new partner. आप में से कौन-कौन मुझे यह बता सकता है कि इसका जवाब क्या होना चाहिए? Why do we need a new partner? एक नए पार्टनर की हमें आखिर जरूरत क्यों ही पड़ रही है यार? क्यों पड़ रही, क्यों पड़ रही है? Why do we need a new partner? Can anyone tell me that? Why do we need a new partner? तो सबसे पहला जो मैं रिप्लाई आपको देना चाहूंगा इस चीज का, वो क्या होने वाला है? Sir, we need a new partner. Simple सी बात है, हमें नए पार्टनर की जरूरत क्यों होती है? जब भी एक्स्ट्रा कैपिटल चाहिए। आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट पता है, पार्टनरशिप का पूरा कॉन्सेप्ट कहां से जनरेट होके आया था? उस एक कहावत से कि अकेला चना क्या ही भाड़ फोड़ेगा, राइट?
तो sole proprietorship format of business हमने देखा था, वहां पे ये बात समझ आ रही थी कि यार एक बंदा धंधा चला रहा है, बहुत अच्छी बात है, गुड फॉर हिम और हर, लेकिन what happens when you're looking for an expansion of your business? A single person has limited resources, resources in the form of capital, right? Capital limited होगी, एक अकेले इंसान के पास कैपिटल इन्वेस्ट करने की क्षमता लिमिटेड होती है। That is why the partnership concept of business was propagated. वो आइडिया पूरा जनरेट यहीं से हुआ था। कई सारे लोग एक साथ मिलके बहुत सारी कैपिटल लगा सकते हैं। तो need for a new partner, सबसे पहला पॉइंट हमारा क्या आता है? When you need increased capital, यानी कि बिजनेस आपको फ्लरिश करना है और आगे बढ़ाना है, दिन दोगुनी रात चौगुनी वाली एक स्थिति पहुंचानी है अपने बिजनेस की, लेकिन एक अकेला बंदा कितना ही पैसा लगा सकता है, दो पार्टनर्स हैं कितना पैसा लगा लेंगे। वही सेम चीज सिंगल बंदा जितना लगा सकता है, दो जने हो सकता है उसका डबल, डबल से थोड़ा ज्यादा ढाई गुना तीन गुना लगा लेंगे, डेढ़ डेढ़ गुना लगा लेते हैं दोनों अपनी अपनी तरफ से। What happens when you need a capital investment which requires 5 times of what you can contribute? जो आप लगा सकते हैं बिजनेस में पैसा, उसका 5 गुना अगर आपको चाहिए तो क्या करेंगे? दो जने तो नहीं लगा पाएंगे, दो जनों का मैक्सिमम मैं बोलता हूं 4 गुना लगा सकते हैं। अब 5 गुना कैपिटल अगर इन्वेस्ट करना है, ऐसा कोई बड़ा प्रोजेक्ट आ गया जिससे बहुत सारा इनफ्लो होगा इनकम का, लेकिन आप कैपिटल नहीं लगा पाएंगे, दो जने क्या करेंगे तब? ढूंढ के लाएंगे उस तीसरे को, क्योंकि एक एक से भले दो, दो से भले तीन, है कि नहीं? तो तीसरे को वो लेके आए। तो first reason is when you need increased capital. Second reason क्या हो सकता है? When you need skill and competence. भाई दो जने हैं, जिस तरह का बिजनेस है उसमें ये लोग थोड़े से फंसे हुए हैं, परेशान हैं, सोच रहे हैं कि यार हमें ये बिजनेस अच्छे ढंग से चलाना नहीं आता। What happens या what would happen या what might happen if we have a person who knows how to run this business in a successful manner. तो क्यों ना हम किसी ऐसे बंदे को अपने बिजनेस में लेके आ जाएं जो कि हमें ये बता सके कि यार इस बिजनेस को ना और अच्छे तरीके से किया जा सकता है। You can do this business और conduct this business in an even better mode और फॉर्मेट। तरीका बहुत अच्छा कर सकते हैं आप, इससे कहीं ज्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो मेरे लिए बुराई क्या है? मेरे लिए वो हमेशा बहुत अच्छी बात ही तो रहेगी। And the third reason might be to encourage employees by offering them partnership. कहने का मतलब आपके कोई लॉयल एम्प्लॉय है, मैनेजर साहब हैं आपके जो सदियों से आपके साथ हैं। देखा है ना, एक मूवी होती है उसमें एक जमींदार टाइप से एक भाई साहब होते हैं, उनके पास एक रामू काका टाइप से कोई एक पार्टी होती है। तो जो रामू काका टाइप सी पार्टी हमारी है, अगर वो इतने लॉयल हैं कई सालों से इन्हीं भाई साहब के पास टिके हुए हैं, तो इनके पास हमेशा एक अपॉर्चुनिटी क्या रहेगी कि यार इनकी लॉयल्टी को रिवॉर्ड करें। How? By providing him a partnership, कि आ जाओ Partner बनो, ओनर बनो एक तरह से बिजनेस के। अभी तक आप एम्प्लॉय के रूप में थे, this is a reward for your loyalty. इतने लॉयल एम्प्लॉय बने रहने का एक रिवॉर्ड आपको दे रहे हैं, आ जाइए जी Partnership में। सो ये तीन रीजंस नॉर्मली हो सकते हैं why you need, uh, feel the need to admit a new partner. इसी के साथ में जब नया Partner आएगा तो उसके होंगे कुछ अधिकार, rights of a new partner. क्या क्या अधिकार हो सकते हैं, कोई बता सकता है मेरे को? सर अधिकारों की बात अगर की है तो अधिकार होंगे हमारे दो। क्या होंगे ये दो अधिकार? पहला, right to share future profits, मतलब भविष्य में जो भी प्रॉफिट होने वाले हैं, right to share in the future profits, भविष्य में जो भी प्रॉफिट होने वाले हैं उसमें इसको अपना अधिकार मिलेगा, इसको अपना हिस्सा दिया जाएगा। That is one right. What is the second right? Second right है right to share in the assets of the business, यानी बिजनेस की जो भी असेट्स हैं वो अब जॉइंट असेट्स हैं, सारे पार्टनर्स की हैं, तो उन असेट्स पे भी इसका अधिकार है, शेयर है, right to share in the assets. अच्छा, एक बहुत ही मस्त डायलॉग है स्पाइडरमैन मूवी का जिसमें यह कहा गया था कि स्पाइडरमैन यानी पीटर पार्कर को अंकल बेन ने सिर्फ एक बात समझाई थी। जब उनकी डेथ हो रही थी उन्होंने सिर्फ एक बात बोली थी कि बेटा ये ध्यान रखना, with great power comes great responsibility. तो यहां पे हम सिर्फ पावर की ही बात करें ऐसा हो सकता है क्या? क्या ये सही रहेगा? Would it be okay if we just talk about power? No, there will be a liability as well. What would be the liability? यहां लायबिलिटी होगी liable for all liabilities after admission, यानी एडमिशन के बाद जो भी लायबिलिटीज जनरेट हुई हैं, क्रिएट हुई हैं, उनके लिए This person would be held liable, would be held responsible. बिल्कुल सही बात। जो भी इनके एडमिशन के बाद एक्टिविटीज हुई हैं उससे कोई लायबिलिटी अगर जनरेट होती है उसके लिए नए Partner को हम लायबल ठहराएँगे। ठीक है, तो हमने अभी अभी देख लिया कि भाई क्या जरूरत है एक नए Partner की, क्यों एक नए Partner को लेके आया जा सकता है या आने की जरूरत पड़ती है, एंड अगर नया Partner आ रहा है तो क्या होंगे उनके राइट्स एज वेल एज क्या होंगी उनकी लायबिलिटीज। चलिए अब सबसे पहला काम क्या आता है, आप लोगों को यह पता है कि admission is a case of reconstitution. ये हमने पढ़ा था जब हमने सेकंड चैप्टर की बात करी थी, जहां पे रिकंस्टिट्यूशन के बारे में हमने समझा था, और हमने ये भी समझा था कि रिकंस्टिट्यूशन के हर केस में प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज होता ही होता है, यानी किसी का रेशो बढ़ेगा किसी का कम होगा, ये पक्की बात है। रिकंस्टिट्यूशन के केसेस में हमने देखा था क्या क्या, जब एग्जिस्टिंग पार्टनर्स अपना पीएसआर चेंज करें, नए Partner का एडमिशन हो रहा है, किसी Partner की या तो किसी Partner का रिटायरमेंट हो या किसी Partner की डेथ हो गई हो, और साथ में एक केस जो आपके सिलेबस में नहीं है वो हमने देखा था amalgamation of two partnership firms. दो Partnership Firms अगर साथ आके मिल गई तब भी आपका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज होता है। यही केसेस थे रिकंस्टिट्यूशन के, और रिकंस्टिट्यूशन के दौरान मैंने आपको बताया भी था जब हम रिकंस्टिट्यूशन का डिस्कशन कर रहे थे, चैप्टर 2 का One Shot देखा था आपने, तब मैंने आपको बताया था कि अब इसके आगे हम वही केसेस लेके आएंगे। तो ले आए आपके लिए chapter number 3 which is admission of a new partner, a case of reconstitution जहां पे नया Partner आ रहा है। अब रिकंस्टिट्यूशन के केस में हमें यह भी पता है कि there will be significant adjustments, काफी सारे ट्रीटमेंट होंगे, Accounting ट्रीटमेंट्स करने पड़ेंगे हमें to give effect to the reconstitution. Reconstitution किया गया है उसका असर दिखाने के लिए हमें कई सारे ट्रीटमेंट करने होंगे। तो देखते हैं सबसे पहले जो एडजस्टमेंट रिक्वायर्ड है, adjustment required in case of admission of a new partner. सबसे पहला एडजस्टमेंट क्या है सर? आपको कैलकुलेट करना होगा sacrificing gaining and new ratio. जी हाँ, the first adjustment is calculation of sacrificing gaining and new PSR. Okay, नया पीएसआर आपको कैलकुलेट करना होगा। अब नया पीएसआर कैलकुलेट करने के लिए सैक्रिफाइसिंग गेनिंग निकालना पड़ सकता है। ऐसा हो सकता है कि सैक्रिफाइसिंग गेनिंग हमें क्वेश्चन में दे रखा हो और हमें नया पीएसआर निकालने की बात की जाए। ऑलराइट, केसेस कैसे होंगे अभी थोड़ी देर में आप लोगों को समझाऊंगा। हम केसेस स्टडी करेंगे, देयर विल बी 4 केसेस जिसमें मैं आपको पूरी सिचुएशंस अच्छे से क्लियर करके बताऊंगा। उसके आगे the second point that we need to see is treatment of goodwill. Goodwill का ट्रीटमेंट होगा। अब यहां पे सिर्फ ट्रीटमेंट की बात करेंगे, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर, इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, और उससे रिलेटेड जो भी डाउट्स हैं आपके वो क्लियर कर सकते हैं। कहां वो क्लियर कर सकते हैं? By watching this video.
ये वीडियो है हमारा related to chapter number two. Chapter number two का जो One Shot था हमारा, वो वीडियो आप लोगों को यहाँ लिंक पे मिल जाएगा, उस पे क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। वहां पे हमने मेथड्स बताए हैं। I have discussed every method of calculation या valuation of goodwill. Alright, treatment हम जरूर यहां देखेंगे। उसके आगे हम देखेंगे treatment of accumulated profits and losses, and again treatment of accumulated and profits and losses कहां किया है, चैप्टर नंबर टू के One Shot में आप लोगों को मिल जाएगा। तो प्लीज प्लेलिस्ट में जाके आप One Shot जो चैप्टर नंबर टू है वो जरूर चेकआउट कीजिएगा, वहां पे आपको पूरा का पूरा ट्रीटमेंट मिलेगा। The kinds of accumulated profits and losses, उनका किस तरीके से ट्रीटमेंट होता है, राइट ऑफ करना होगा, डिस्ट्रीब्यूट करना होगा, ओल्ड रेशियो में होगा, सैक्रिफाइसिंग रेशियो में होगा। अगर कोई क्लेम है, फॉर एग्जांपल वर्कमैन कंपनसेशन, उसके अगेंस्ट कोई क्लेम है तो हम क्या ट्रीटमेंट करेंगे, क्लेम कम है तो क्या होगा, क्लेम बराबर है तो क्या होगा, ज्यादा है तो क्या होगा। इसी तरह इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के केस में बुक वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट और मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट के बीच में डिफरेंस, डिफरेंस के पांच केसेस, सब कुछ आपको मिलेगा One Shot चैप्टर नंबर टू में। ऑलराइट, फिर आगे बढ़ के देखना होता है revaluation of assets and reassessment of liabilities, उसके भी दो ट्रीटमेंट हैं, preparing the revaluation account, not preparing the revaluation account, वो भी आपको दिख जाएगा कहां। इस सब का recap, this is just basically us going through the points which we have already done. इस सब का रिकैप अगर करना है तो रिवाइंड कीजिएगा कहां पे जाके, चैप्टर नंबर टू के One Shot में, वहां पे ये सब कुछ बहुत अच्छे से एक्सप्लेन्ड है। आज इस लेक्चर में मैं दोबारा इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को एक बार आपको समझाऊंगा with the help of questions. Alright, last में जो चीज हमें देखनी है that is adjustment of capital. Adjustment of capital हमने चेंज इन पीएसआर वाले, अ, चैप्टर नंबर टू में चेक किया था, लेकिन यहां पे आज हमारा अलग तरीके से एडजस्टमेंट होगा because now we have a new partner coming into the business. अभी तक हमने देखा था एग्जिस्टिंग पार्टनर्स अपनी कैपिटल एडजस्ट कर रहे हैं, ओल्ड रेशो में कुछ थी, अब न्यू रेशो में करना चाह रहे हैं। So we have done that, but today we'll cover what happens when the partners decide to adjust their capital on the basis of the new partner coming into the business. नया Partner बिजनेस में आ रहा है, उस बेसिस पे अगर कैपिटल चेंज करनी है तो क्या ट्रीटमेंट किया जाएगा, ये हम आज के सेशन में देखने वाले हैं। तो क्विक, uh, समरी कि आज हम क्या-क्या स्टडी करने जा रहे हैं। और फर्स्ट पॉइंट, जैसा मैंने कहा, the first thing that we are going to study is the calculation of sacrificing, gaining and new PSR. अरे न्यू पीएसआर में हमेशा हरा कलर क्यों आ रहा है? हम्म, चलिए, सो ऑलराइट, अब बात आती है कि कैलकुलेशन करना है आपको नए पीएसआर का। There will be case of sacrificing, कि सैक्रिफाइसिंग रेशियो कितना आ रहा है, कोई गेन भी कर रहा होगा, सोच के देखना जरा सिनेरियो। दो पार्टनर्स थे, तीसरा Partner आ रहा है। हम्म, अब जो तीसरा Partner आ रहा है उसे कुछ हिस्सा तो देना पड़ेगा, जाहिर सी बात है।
इसके लिए एग्जाम्पल हमने आपको बताया भी है। यू रिमेंबर द एग्जाम्पल जो हमने चैप्टर नंबर टू में लिया था। We have a pizza, a pizza that is distributed equally amongst, almost equally मान लो, हाँ इक्वली ही है, अमंगस्ट ए एंड बी। ठीक है, ये पिज्जा ए और बी में बराबर बराबर बंटता था। अब क्या हो रहा है? अब हो रहा है जी सी को इनवाइट किया गया into the partnership. Now the same pizza needs to be distributed in three parts. ठीक है, ये हो गए तीन हिस्से, ए, बी और सी। सी अभी तक नहीं थे फर्म में, इन्हें आज तक पिज्जा नहीं मिल रहा था। अब ये अगर पीस मिल रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ? इनका तो भाई साहब हो गया profit, he is gaining. Obviously you can see that he is gaining. A pizza split in half, split in the middle, बीच में से हम इसको आधा आधा कर रहे थे, अब ये यहां से ऐसे चला जाता है और यहां से ऐसे चला जाता है, दिख रहा है? तो विच मींस ए का इतना पोर्शन, यहां से अगर मैं डॉटेड लाइन बनाऊं तो ए का इतना हिस्सा और बी का इतना हिस्सा मिला के हमने सी को दे दिया, which means A is sacrificing and B is also sacrificing. Correct है? ये केस सबको समझ आ रहा है कि हाँ सर, पिज्जा के बाद आप जो भी बोलते हैं हमें बहुत अच्छे से समझ आता है। थोड़ा सा एक बारी के लिए ध्यान भटकता है कि पिज्जा बोलते ही एकदम से जाता है डोमिनोज पे अभी ऑर्डर कर दें तो क्या कितनी देर में आएगा, लेकिन उसके साथ में ये कॉन्सेप्ट भी समझ आ जाता है कि हाँ सर, पिज्जा को दो पार्ट में बांट रहे थे अभी तक, अब उसको तीन हिस्सों में बांटना है, तो जो तीसरा हिस्सा जिसको भी मिल रहा है वो तो नया ही बंदा है ना, अभी तक उसको कुछ भी नहीं था, अब उसको मिलने लग गया। That means a new partner will always gain, it's as simple as that. नए Partner को तो हमेशा फायदा ही होगा, पुराने पार्टनर्स का सैक्रिफाइस भी हो सकता है, गेन भी हो सकता है, depending upon the new ratio. ऐसा हो सकता है कि नए हिस्से में बी को गेन भी हो रहा होता। फॉर एग्जाम्पल, अगर इसी पिज्जा को हम कैसे बांटें, अगर सेम पिज्जा मैं बांटता हूं, दिस इज द केस जो हमारे सामने है, यही पिज्जा है, यहां से ऐसे आके ये तो जा रहा है, लेकिन यहां से ये ऐसे जा रहा है, ठीक है। अब मैं बोलता हूं ये शेयर ए का है, ये शेयर बी का है और ये शेयर सी का है। तो देखिए सी का तो हमेशा गेन है, सी का अभी तक कोई शेयर नहीं था, बट उसका मतलब क्या हुआ, C is always gaining, right. तो सी का तो मैं हमेशा क्या कहूंगा, सी इज ऑलवेज गेनिंग, जो भी है। A is sacrificing, obviously A पहले भी सैक्रिफाइस कर रहा था, अभी भी सैक्रिफाइस ही हो रहा है। Point is with B, B का अगर पुराना शेयर निकालें तो वो ये है। सो दिस मच, ये जो शेडेड एरिया है, दिस इज क्या है ये, ये है सर बीज गेन।
समझे? अब अब यही तीन केसेस आपके सामने हैं। Let's see, these are the three cases right in front of you. देखिए, old, both of them getting equal portions. New, when C came in, both of them sacrificing equally so that C gets a significant share. So C will gain, A and B are sacrificing an equal amount. However, in this case, only A is sacrificing. B को तो गेन ही मिला है। B को गेन मिला कि A के में से काफी सारा हिस्सा, उसमें से थोड़ा हिस्सा C को दे दिया और बाकी बचा हुआ B को मिल गया, तो B हमारा गेनर हुआ, राइट? सो इस तरह के काफी सारे सिनेरियोज हम देख सकते हैं। इस तरह के सिनेरियोज हमारे केसेस में होते भी हैं। We know these by doing the questions that we've done till now. आपने क्वेश्चंस करे हुए हैं तो आपको बहुत अच्छे से ये चीज पता है। चलिए अब आपके लिए हम लेके आते हैं क्या जी, हम लेके आते हैं आपके लिए केसेस। तो सबसे पहला केस मैं क्या लेके आया हूं आपके लिए, द फर्स्ट केस इज अगर आपको सिर्फ क्वेश्चन में नए Partner का रेशियो गिवन है, nothing else, which means A and B are partners sharing profits in three is to two. ठीक है, ये आपको दिया हुआ है। फिर बोलता है दे एडमिट। अब दे एडमिट लिखना जरूरी है because admission of a new partner can be done unanimously, मतलब दोनों अग्री होने चाहिए, तो इसीलिए मैंने लिखा they admit C for one fourth share and the question is silent, बस इतना बोला है। ए एंड बी Partner हैं थ्री टू टू के रेशियो में, एडमिट करते हैं सी को फॉर वन फोर्थ शेयर। आपको बोल रहा है find out the new PSR, new profit sharing ratio among A, B and C. ये है आपके सामने क्वेश्चन कि ए एंड बी पार्टनर्स हैं, थ्री टू टू के रेशियो में प्रॉफिट शेयर करते हैं, सी को वन फोर्थ शेयर के लिए लेके आ रहे हैं पार्टनरशिप फर्म में। आपको बताना है नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इन तीनों के बीच। अब इसका सॉल्यूशन हम कैसे निकालते हैं? सॉल्यूशन निकालते हैं हम सी शेयर, कितना है सी का शेयर? सर सी को हम दे रहे हैं वन फोर्थ, बिल्कुल सही। सी को एक चौथाई अगर देंगे तो हमारे पास बाकी क्या बचेगा? सर बाकी बचेगा हमारे पास कितना, पूरा शेयर होता है वन, वन में से वन फोर्थ अगर दे दिया सी को तो बाकी बचता है जी थ्री फोर्थ, सही है जी सर, बिल्कुल सही जवाब, थ्री फोर्थ बचेगा। नाउ दिस थ्री फोर्थ, ये जो थ्री फोर्थ है, this share will be Taken over by A and B किस रेशो में? उनके पुराने ratio, in their old ratio. Therefore new ratio क्या हो गया? बाकी बचा है तीन चौथाई, तीन चौथाई ए ले रहा है थ्री अपॉन फाइव के रेशो में, three upon five into three upon four is equals to nine by twenty. Alright, B का रेशो क्या रहेगा सर? बी का पुराना रेशो था टू अपॉन फाइव, वो इस थ्री फोर्थ को टू अपॉन फाइव के रेशो में ले रहा है, ही comes to six upon twenty. C का क्या है सर? सी का तो वन अपॉन फोर ही शेयर है, लेकिन अगर डिनोमिनेटर मुझे ट्वेंटी चाहिए तो ऊपर नीचे दोनों मुझे फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। रेशो आ गया फाइव बाय ट्वेंटी, विच मीन्स क्या आया हमारे पास new profit sharing ratio. New PSR पूछा गया था आपसे, न्यू पीएसआर क्या है? Nine is to six is to five. तो ये था हमारा पहला वाला केस। पहला वाला केस मतलब जब क्वेश्चन साइलेंट है, सिर्फ ये बोलता है कि पुराने पार्टनर्स इस रेशो में थे, नए पार्टनर को इतने शेयर के लिए लेके आ रहे हैं, तो बताओ न्यू रेशो क्या हुआ, हमने बता दिया। बाकी बचा हुआ हिस्सा नए पार्टनर के हिस्से को साइड रखो, बाकी बचे हुए हिस्से को उसी पुराने रेशो के बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूट कर दो, निकल के आ जाएगा आपका न्यू रेशो। अब न्यू रेशो अगर निकल के आ गया है, so it is very easy to calculate the gaining और द सैक्रिफाइसिंग रेशो। सैक्रिफाइसिंग रेशो का फॉर्मूला आप सबको पता है, sacrificing is equals to old minus new. तो इसमें ओल्ड आपके सामने है, न्यू आपके सामने है, तो आप सैक्रिफाइसिंग आराम से निकाल सकते हैं। ओल्ड रेशो है, न्यू रेशो भी है, you can easily calculate the sacrificing ratio. और यहां पे केस वन जो अभी अभी हमने पढ़ा है, इसके बारे में एक बहुत मजेदार बात है। इस केस में the sacrificing ratio will be the old ratio only. Sacrificing ratio पुराना रेशो ही होगा इस केस में, तो ये हमेशा ध्यान रखना है। ऑल राइट, चलिए बात करते हैं हम फटाफट से आगे चलते हुए अपने केस नंबर टू की। What would be case number two? क्या होगा केस नंबर टू? क्या लगता है आपको? केस नंबर टू ये कहता है कि जब नया पार्टनर आ रहा है तो नया पार्टनर कह रहा है कि मेरा शेयर इतना, मैं आप दोनों से बराबर बराबर वसूलूंगा। ऐसा नया पार्टनर कह देता है, which means A and B are partners sharing profits in three is to two. C is admitted for one fourth share which he acquires equally from A and B. ठीक है जी, बराबर बराबर वसूल लिया ए और बी से। अब इसका सॉल्यूशन बताइए, you have to calculate the new PSR. Alright, यहां लिख देता हूं मैं कैलकुलेट न्यू पीएसआर। अब इसका क्या करें, इसका सिंपल सा है सर, सी का शेयर कितना है? सी का शेयर आपने अभी अभी बोला ये है वन फोर्थ, ठीक है। सी इस हिस्से को कैसे कैसे ले रहा है? ए से, अक्वायर्ड फ्रॉम ए। ए का पुराना शेयर क्या था? पुराना शेयर कोई मतलब नहीं है आपको, मतलब क्या है, सी इस शेयर को आधा आधा ले रहा है ना, तो one eight. This is A's sacrifice. Acquired from A का मतलब ए से वसूला गया, ए से जो वसूला वो ए का सैक्रिफाइस ही हुआ ना। Acquired from B again one by four into one by two, यानी कि आ गया जी वन बाई एट। तो दोनों का सैक्रिफाइस है one by eight and one by eight. अब सिंपल सी बात, new PSR is equals to old minus sacrifice, सीधा सीधा ओल्ड माइनस सैक्रिफाइस कर दो तो ए का कितना आया सर? ए का पुराना था थ्री बाय फाइव, ठीक है जी, सॉरी हम्म नया, सॉरी सैक्रिफाइस है one by eight. How much is this coming to sir? Forty आ गया, वैसे ट्वेंटी भी आ जाता लेकिन फिर वही आठ का ढाई करना पड़ता, क्या मतलब है, फोर्टी आ गया, आठ से इंटू कर दो, twenty four minus eight, sixteen by forty, सही है, सिक्सटीन बाय फोर्टी आ गया, ठीक है। बी का निकालें sir, two by five minus one by eight, again कितना आया, आठ से सोलह माइनस आठ, सॉरी सोलह माइनस ये कितना आएगा, अरे रे रे यहाँ पे थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा हमारा वो हुआ है, let me just rectify this, eraser इतना नहीं, हम्म तो ये तो आठ से हुआ, ये पांच से हुआ, twenty five minus five, alright, so this is coming to nineteen, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई होता है ना, ये आठ और ये पांच, तो twenty four minus five nineteen हुआ, ये हुआ सिक्सटीन माइनस फाइव, कितना आ गया? 16 माइनस फाइव इज 11। और सी का तो वैसे भी 1/4 शेयर ही था, लेकिन कितना लाना है नीचे? सर नीचे लाना है 40, तो 40 लाने के लिए ऊपर और नीचे दोनों 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, विच बिकम्स 10। तो हमारा नया रेशो क्या आया? New PSR comes to nineteen is to eleven is to ten. ठीक है, ये हो गया जी केस नंबर 2। अब आते हैं हम केस 3 पे। सर केस 3 क्या कहेगा? भाई केस 3 बहुत मजेदार है, केस 3 बहुत इंटरेस्टिंग है। और केस 3 आपसे क्या कहता है? अभी जो ऊपर आपने करा ना, इसी चीज को मैं कह रहा हूं अब बराबर नहीं है किसी और रेशो में। कहने का मतलब वही बात, A and B are partners, A and B partner हैं, शेयर कर रहे हैं प्रॉफिट्स थ्री इज टू टू में, sharing profits in three is to two ratio. ठीक है, they decide to admit C, और सी को Partner बनाया, सी इज एडमिटेड फॉर, सी को Partner बनाया जाता है 1/5 शेयर के लिए, विच ही अक्वायर्स, विच के लिए, ओहो छोटा सा कॉमा लगाना है, हम्म, विच ही अक्वायर्स। अब यहां पे मैं बोल देता हूं he acquires from A and B in the ratio, अभी तक रेशो इक्वल था, from A and B in a two is to one ratio. बोले तो नया Partner आ रहा है, 1/5 शेयर के लिए आ रहा है और वो 1/5 टू इज टू वन के रेशो में अक्वायर कर रहा है। तो यहां पे हम क्या लिखते हैं सर? सीज शेयर 1/5। ठीक है, अब इसका सीधा सीधा ए बी और सी, यहां पे आप न्यू रेशो निकाल लीजिए, यहां पे सैक्रिफाइस निकाल लो। सैक्रिफाइस कितना आया? ये फॉर्मेट आप लोगों को याद है, सेकंड वाले चैप्टर में हमने इसी फॉर्मेट से आपको समझाया था। तो ए का सैक्रिफाइस क्या है सर? ए का सैक्रिफाइस है 1/5 को वो बियर करेगा टू इज टू वन में, तो one by five into two by three यानी टू बाई फिफ्टीन। और बी का सैक्रिफाइस है वन बाई फाइव शेयर को वो बियर करेगा वन बाई थ्री के रेशो में यानी वन बाई फिफ्टीन। आ गया। ए का ओल्ड रेशो क्या है सर? Three by five, टू बाय फाइव, ये तो न्यू ही है वन बाय फाइव, ठीक, minus what is the sacrifice, two by fifteen, इधर one by fifteen is equals to how much is this coming to, LCM आ जाएगा जी पंद्रह, पांच और पंद्रह का एलसीएम पंद्रह ही हुआ, इसमें तीन बार जाना है नौ, इसमें एक बार भी नहीं जाना, नौ माइनस दो यानी कि ये तो आ गया सात बटा पंद्रह। ये कितना है जी, तीन बार जाना है छः, छः माइनस एक बटा पंद्रह यानी कि पांच बटा पंद्रह। अब सात और पांच कितना हुआ बारह, तो यहाँ ऑटोमेटिकली कितना आ जाएगा, वैसे भी ऊपर नीचे पंद्रह करने के लिए, मतलब नीचे पंद्रह करने के लिए ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई करना था, तो इसका आ जाता है three. Now you have the new PSR. New PSR क्या हुआ, न्यू पीएसआर हो गया seven is to five is to three. This is case number three. अब हम आते हैं अपने लास्ट एंड फाइनल केस पे, that is case number four. Case number four क्या होगा सोचो। केस नंबर फोर ऐसा है जहां पे हम ये नहीं बता रहे कि उसको कितना, वो किस शेयर के लिए आ रहा है, अ, किसने कितना दिया, मतलब उसके शेयर को हम ऐसे नहीं बोल रहे कि सी आ रहा है वन फिफ्थ शेयर के लिए और ए ने इतना दिया बी ने इतना दिया, नहीं नहीं। अब हम बात क्या कर रहे हैं, अब हम बात कर रहे हैं उसी पिज्जा की कि सी आके खड़े हुए, बोला यार I am your new partner, उन्होंने कहा ओके फाइन ठीक है मान लिया मान लिया। तो बोलता है चलिए बताइए शेयर क्या है। तो ए ने क्या कहा, ए ने अपने पिज्जा का पीस देखा, बोला हम्म, वो कटर लेके ऐसे एक पीस काटा, वो निकाल के रखा, ये लो भाई। बी ने अपने पिज्जा का पीस देखा, उसमें से कटर लेके ऐसे पीस काटा और बोला ये लो भाई। कहने का मतलब क्या हुआ, now C did not come with any conditions, but A and B have decided to give a particular share of their own older old share. अपने पुराने हिस्से का कुछ पोर्शन उन्होंने सी को दे दिया है, समझे? विच मीन्स हमारा केस नंबर फोर होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मजेदार। जिसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ old partners are surrendering a particular fraction of their share in favour of the new partner. कैसे समझाएं इसको सर? बात यही करेंगे कि अपने ए एंड बी हैं, पार्टनर्स हैं, प्रॉफिट शेयर कैसे कर रहे हैं, शेयरिंग प्रॉफिट्स इन किस रेशो में सर? रेशो तो वही रखिए कांस्टेंट, हम थ्री इज टू टू ही करते हैं, इन थ्री इज टू टू, ठीक है। They decide to admit C as a partner, they admit C as partner, और फिर क्या कहा, फिर ये कहा कि ए ने सरेंडर किया, ए सरेंडर्स बोले तो यहां पे ए का सैक्रिफाइस आपके सामने है। ए सरेंडर्स कितना, two third of his share, ये याद रखना, उसका share. B surrenders one third of his share, यानी दोनों ने अपने अपने हिस्से में से निकाल के दिया। ए ने अपने हिस्से से टू थर्ड निकाला, बी ने अपने हिस्से से वन थर्ड निकाला। अब आपको पता करना है न्यू पीएसआर। तो ये आपका सॉल्यूशन आया। हम कैसे सॉल्यूशन ऐसे ही बना देते हैं जो अपना ओरिजिनल ऐसे फॉर्मेट मस्त चल रहा है। A is equals to B is equals to और सी इज इक्वल्स टू, यहाँ पे हम लिखते हैं जी सैक्रिफाइस। अब सैक्रिफाइस कितना है, ए का कितना है, ए का पुराना शेयर है थ्री बाय फाइव, उसमें से वो माइनस कर रहा है टू बाय थ्री, ठीक है। बट टू बाय थ्री किसका, यहां पे अब हम निकालेंगे, यहां माइनस ना करके हम, ओ सॉरी, हम इसको कर देते हैं मल्टीप्लाई। सैक्रिफाइस बताना है आपको कितना है, तो सैक्रिफाइस तो यही हुआ, बी का आया टू बाय फाइव, वो उसका वन बाय थ्री सैक्रिफाइस कर रहा है। हाउ मच इज दिस, चाहिए तो काट सकते हो टू बाय फाइव, बट जब नीचे फिफ्टीन ही आने वाला है तो हम यहां लिखते हैं सिक्स बाय फिफ्टीन और यहां लिखते हैं two by fifteen. So this is the sacrifice. Old ratio is three by five और two by five, minus six by fifteen minus two by fifteen is equals to कितना कितना आया। और सिंपल सी बात है, इन दोनों का जो लेस किया हुआ है, जो सरेंडर किया, वही तो सी को मिलेगा। Six by fifteen plus two by fifteen, C का डायरेक्टली हम बोल देंगे एट बाय फिफ्टीन आ गया। इनका निकाल लेते हैं भाई, डिनोमिनेटर फिफ्टीन ही रहेगा, यहां डिनोमिनेटर फिफ्टीन ही रहेगा। अब निकालिए, यहां पे कितने से इंटू करें, तीन से कर दो सर, सही है। यहां पे नीचे फिफ्टीन लाना है तो ऊपर भी थ्री, यानी nine minus six, three by fifteen, correct है। यहां तक सब सही मानेंगे इसको, चलो ठीक है। इसको क्या करें सर, तीन से कर दो, six minus two, four by fifteen, ये एट बाय फिफ्टीन। टोटल निकाल के देख लो, एट फोर थ्री, आठ चार बारह, तीन पंद्रह। तो हमारे पास न्यू पीएसआर क्या आया, three is to four is to eight. Simple simple सी बात भाई, अपने शेयर में से इतना हिस्सा निकाल के दे रहे हैं। तो वही बात की ना अभी, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल में क्या समझाया, मैंने एग्जाम्पल में यही समझाया, दिस इज आर पिज्जा, ये ए और बी का अपना अपना share, A share and B share. Pizza सही नहीं लग रहा है क्या? पिज्जा में थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है आप लोगों को, बोल रहे हो कि सर ये पिज्जा नहीं लग रहा है, चलो कोई बात नहीं, तो अभी आपके लिए पिज्जा बना देते हैं। ये आ गया जी, देयर यू गो, आ गया पिज्जा, सही है, अब तो सही है ना।
अब सही है या नहीं है ये तो बता दो। हाँ सर बिल्कुल सही है। ये हम बीच में एक लाइन खींच देते हैं, ऑलमोस्ट मिडिल मान सकते हैं। Yes, this is the pizza split in half. Alright, तो ये ए का शेयर, ये बी का शेयर। अब हम क्या कह रहे हैं कि ए ने अपने हिस्से में से ये हिस्सा, बी ने अपने हिस्से में से ये हिस्सा ऐसे दे दिया, तो सी को कितना मिला? सी को यही हिस्सा मिलेगा ना जो ए ने अपने में से दिया, बी ने अपने में से दिया। यही हमने ऊपर कैलकुलेट करके बताया। This is exactly what we calculated right here कि ए ने अपने शेयर में से इतना दे दिया, बी ने अपने शेयर में से इतना दे दिया, तो वो दोनों मिला के हमारा सी का शेयर बन गया। ठीक है, चलो तो चेंज इन पीएसआर यानी एडमिशन के टाइम पे जो पीएसआर में चेंजेस हो रहे थे वो हमने देख लिए। कोई गेन करे, कोई सैक्रिफाइस करे, कोई क्या करे, न्यू पीएसआर में आ जाए। तो ये तो जो है नया एक Partner जो एडमिट होता है उसका जो न्यू पीएसआर है वो अपने आप में ही गेनिंग हो गया ना, क्योंकि उसने वही गेन किया है और उसका गेन कॉम्पनसेट कौन कर रहा है? अपने पुराने पार्टनर्स, तो उनके लिए वो हो गया जी सैक्रिफाइस। चलिए, तो अब जब हमने पढ़ लिया है, क्या हमने पढ़ लिया है जो न्यू रेशो का कैलकुलेशन है और सैक्रिफाइसिंग रेशो का कैलकुलेशन है, ये सब कुछ जब हम देख चुके, तो अब हम बढ़ चलते हैं द ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल पे। ओ माफ कीजिएगा, अब हम बढ़ चलते हैं ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल। अब ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल आप लोगों को बहुत अच्छे से आता है। कैसे आता है, कैसे बोल रहा हूं मैं, आपको आता है क्योंकि वैल्यूएशन तो हमने बहुत अच्छे से सीख लिया। भाई गुडविल को वैल्यू करने के बहुत सारे तरीके हैं। एक है आपका average profit method. Average profit में दो, simple average, weighted average, right. Weighted average कब? जब प्रॉफिट्स इंक्रीजिंग ट्रेंड दिखा रहे हो, लगातार बढ़ते जा रहे हैं, तो वेटेड एवरेज प्रॉफिट मेथड लगा के गुडविल का कैलकुलेशन करिए। फिर आपने देखा super profit method. Super profit method बोले तो सुपर प्रॉफिट का मतलब जो ऑर्डिनरी नहीं है, यानी जो नॉर्मल प्रॉफिट इसी इंडस्ट्री में बाकी फर्म्स अर्न कर रही हैं, अगर हमारा एवरेज प्रॉफिट उससे ज्यादा है तो ये जो डिफरेंस है इसे मैं कहूंगा super profit. Average profit minus normal profit is my super profit. Normal profit कैसे निकालते हैं? Capital employed into NRR. Capital employed बोले तो कितना पैसा लगा हुआ है, कितनी कैपिटल इन्वेस्टेड है, एंड एनआरआर बोले तो NRR is the net rate of return, which means कि इस कैपिटल पे नॉर्मली इंडस्ट्री की बाकी फर्म्स को कितना रिटर्न मिलता है, कितना प्रॉफिट कमा लेती हैं। तो वो एक इंडस्ट्री एवरेज निकाल के हम एक एस्टिमेट बेसिस पे बता देते हैं कि एनआरआर इज दिस. तो अपने कैपिटल एम्प्लॉयड इनटू एनआरआर जब आप करते हैं you get your normal profit. Average profit और नॉर्मल प्रॉफिट के बीच में जो पॉजिटिव डिफरेंस होता है इसे ही कहा जाता है हमारा सुपर प्रॉफिट। उसके बाद हमने मेथड देखा था कैपिटलाइजेशन मेथड, जहां पे कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट और कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट्स हमने चेकआउट किया था। इसके बारे में डिटेल्ड अगर जानकारी आपको चाहिए तो करना क्या है, प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे देखिए one shot chapter 2 change in PSR among existing partners, वहां पे ये सारे कैलकुलेशंस बहुत डिटेल में विथ परफेक्ट एग्जांपल्स आप लोगों को समझाए गए हैं। ऑलराइट, चलिए तो बात आती है अब गुडविल का ट्रीटमेंट देखना है एट द केस ऑफ या in the case of admission of a new, new partner. तो नए Partner के एडमिशन के टाइम पे या दौरान हमें गुडविल का क्या ट्रीटमेंट देखना होता है। तो गुडविल के तीन ट्रीटमेंट, गुडविल के तीन ट्रीटमेंट, क्या तीन ट्रीटमेंट? हम्म, वहां तो अच्छा वहां नहीं करते अपन, ठीक है। ये तीन ट्रीटमेंट। पहला ट्रीटमेंट क्या है? When the new partner pays his share of goodwill privately. Paid privately brings share of goodwill in cash, और लास्ट होता है does not bring share of goodwill in cash. ये तीन ट्रीटमेंट होते हैं गुडविल के एक नए Partner के एडमिशन के केस में। या तो वो अपना गुडविल का जो हिस्सा है वो प्राइवेटली पे कर दे, या फिर वो गुडविल का हिस्सा कैश में लेके आए, या फिर वो गुडविल का हिस्सा कैश में लेके नहीं आ रहे। अब जब पेड प्राइवेटली की बात की जाए, प्राइवेटली मतलब जो पार्टनर्स थे उनके आपस में अंडर द टेबल टाइप सा कुछ अरेंजमेंट हो गया, out of the books arrangement हो गया, तो इसकी हमें कोई एंट्री नहीं करनी है, नो ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड, बात ही खत्म, क्योंकि बुक्स में आया ही नहीं, इन्होंने out of the books settlement करा है। नए Partner ने पुराने पार्टनर्स को जो भी पे करना, जो भी जैसा भी शेयर वाली बात थी, उन्होंने प्राइवेटली पे कर दिया है। That never came into existence in the business, वो ट्रांजैक्शन आया ही नहीं है बिजनेस में, तो हम उसको रिकॉर्ड भी नहीं करेंगे, ठीक। अच्छा जी, सेकंड क्या है? Brings share of goodwill in cash. अब इसको जरा हम समझें। इसका मतलब यह हुआ ब्रिंग्स शेयर ऑफ गुडविल, in cash. बोले तो कैपिटल तो लेके आनी आनी है। हमने उन्हें बता दिया कि भैया तुम्हारा गुडविल का जो शेयर है ना, गुडविल हमने कैलकुलेट करी, वैल्यूएशन करा और उसके बाद बोला कि इस वैल्यूएशन के हिसाब से तुम्हारा शेयर इतना बनता है। मान लीजिए गुडविल निकाल रहे हैं वन लाख रुपीस, वन लाख में हम बोलते हैं भाई तुम्हें वन फिफ्थ शेयर दे रहे हैं तो तुम्हारा गुडविल का शेयर होगा बीस हजार। तो वो बीस हजार जरा लेके आ जाना। कैपिटल तो जो ला रहे हो चालीस हजार वो ठीक है, साथ में ये बीस हजार गुडविल और लेके आ जाना। अब वो लेके आना जरूरी है, उसको क्यों जरूरी है लेके आना ये जरा समझिएगा। देखिए, फर्म रनिंग फर्म है, रनिंग बिजनेस है, तो कई सालों से काम करते करते उसने अपनी एक पहचान बनाई है, उसी पहचान को हम गुडविल बोलते हैं। गुडविल के बारे में हमने डिस्कशन करा है चैप्टर टू में, जहां डेफिनेशन भी समझाया, मीनिंग भी समझाया। गुडविल की एक क्रूड डेफिनेशन हमने क्या समझी थी, वो ये थी कि goodwill is nothing but an attractive force which brings the old customers to a place of business regularly, या एक ऐसी probability that customers will repeatedly come to the same place of business, है ना, कि जो बिजनेस है उसके पास बार बार रिपीट कस्टमर्स आएंगे, ऐसी एक प्रोबेबिलिटी, ऐसी एक संभावना, ये गुडविल ही होती है, गुडविल की वजह से ही ये हो रहा होता है। तो उसका वैल्यूएशन होगा, ये हमें पता है। उसके साथ में ये भी बात है कि अब जो Partner नए आ रहे हैं वो भविष्य में, हमने देखा राइट ऑफ अ Partner में कि he has a right to share in future profits, यानी फ्यूचर में जो प्रॉफिट्स होने वाले हैं उसमें इन नए Partner भाई साहब का भी एक हिस्सा होगा, है कि नहीं। अब बात यह है कि उस नए Partner को जो हम हिस्सा देने वाले हैं आने वाले प्रॉफिट्स में, तो वो आने वाले प्रॉफिट्स औरों के मुकाबले ज्यादा हो रहे हैं हमारे किसी कारण की वजह से। क्या है वो कारण? वो कारण है गुडविल, which means जो हमने पुराने पार्टनर्स ने इतने सालों में इतनी मेहनत करके जो कंपनी का नाम बनाया, फर्म का नाम बनाया, उसकी वजह से एक्स्ट्रा प्रॉफिट जो होने वाला है, अब भविष्य में उन एक्स्ट्रा प्रॉफिट्स में इन भाई साहब का भी एक हिस्सा आ गया, नए Partner का। So the new partner has to compensate the old partners for the share of goodwill, कि जिस गुडविल की वजह से मुझे भविष्य में जो होने वाले प्रॉफिट्स हैं उसमें हिस्सा मिलने वाला है, एक्स्ट्रा प्रॉफिट्स जो होते हैं उसमें मुझे हिस्सा मिलने वाला है, वो आपकी की हुई मेहनत का नतीजा है, तो मैं उस मेहनत को सलाम करता हूं, प्रणाम करता हूं बाय पेइंग दिस छोटा सा एक amount known as the premium for goodwill. समझे? तो जब नया Partner एडमिट होता है तो हम एंट्री क्या करते हैं? एंट्री होती है जी कैश अकाउंट डेबिट टू, हमारा नया Partner है सी, तो to C's capital account and to premium for goodwill account. ये दो एंट्री होती है। हमने कहा वो चालीस हजार की कैपिटल आ रहा है, बीस हजार उसका गुडविल का शेयर है, तो हमने यही बात बोल दी कि भैया साठ हजार लेते हुए आना। तो उन्होंने कहा ठीक है जी साठ हजार ले आएंगे, वो साठ हजार ले आए, साठ हजार लेते हुए आए, चालीस हजार तो कैपिटल का है, बीस हजार प्रीमियम फॉर गुडविल का है, वो ले आए जी चालीस, सॉरी साठ हजार, ठीक है। अच्छा, अब ये जो प्रीमियम है, इस प्रीमियम का क्या करना है सर? ये प्रीमियम है ना, ये प्रीमियम बटेगा between the old partners in their कौन से रेशो में। अब यहां पे है सारा का सारा खेल। गुडविल का अपन ने हमेशा पढ़ा है, रिकंस्टिट्यूशन के केस में गुडविल के होते हैं दो ट्रीटमेंट। अगर गुडविल ऑलरेडी बुक्स में है तो राइट ऑफ करी जाएगी amongst the old partners in their old profit sharing ratio, वो तब जब गुडविल ऑलरेडी बुक्स में है। अगर गुडविल बुक्स में नहीं है, हम उस टाइम पे रिकंस्टिट्यूशन के टाइम पे हमें गुडविल का वैल्यूएशन करना ही होता है, हमने गुडविल वैल्यू करी है रिकंस्टिट्यूशन के टाइम पे, उसका ट्रीटमेंट क्या करते हैं? उसका ट्रीटमेंट होता है जी sacrificing and gaining ratio. Now gaining ratio obviously नए Partner का तो गेन है ही है, सो हमने वो तो दिखा ही दिया है। हमारी अगली एंट्री होती है premium for goodwill account debit. क्यों? क्योंकि अब वो अकाउंट हम खत्म कर रहे हैं। Premium for goodwill account debit which would be how much? Twenty thousand. बीस हजार का हमारा प्रीमियम है, वो हम ले आए। आगे क्या कहेंगे? हम कहेंगे to A's capital account and to B's capital account. मान लीजिए ये केस वन था। केस वन क्या था? थ्री इस टू टू के रेशो में ए और बी Partner हैं, वो सी को एडमिट करते हैं वन फोर्थ शेयर के लिए। उस केस में हमने देखा था सैक्रिफाइसिंग रेशो क्या होता है, ओल्ड रेशो ही हो जाता है। तो अब इसे सैक्रिफाइसिंग रेशो में बांट देंगे, यानी थ्री इस टू टू बोले तो बारह हजार तो ये आ गया और आठ हजार यहां आ गया, ठीक है। तो हमने एंट्री क्या करी, premium for goodwill account debit twenty thousand to A's capital twelve thousand to B's capital eight thousand. ये पूरा का पूरा प्रीमियम हमने बांट दिया है ए और बी के बीच में। Now A and B have an option, चाहे तो ये रहने दें बिजनेस में ही, चाहे तो वो विड्रॉ कर सकते हैं। विड्रॉ करेंगे, पूरा विड्रॉ करते हैं तो उनकी कैपिटल डेबिट होगी टू कैश, आधा विड्रॉ करते हैं तो, तो भी कैपिटल डेबिट होगी आधे अमाउंट से टू कैश। विड्रॉ कितना भी किया जा सकता है, पूरा अमाउंट विड्रॉ कर लो, आधा करो, पूरा विड्रॉ ना करो, कैसा भी केस हो सकता है। अगर विड्रॉ नहीं करते तो यहां पे ही एंड हो गया, विड्रॉ करते हैं तो विड्रॉल की एक एंट्री और कर देंगे हम। अच्छा, अब क्या आया, when the partner does not bring, partner does not bring his or her share of goodwill in cash. भाई कैश में हिस्सा नहीं लेके आ रहे तो क्या करें, हिस्सा तो लाना था यार, अब कैश में लेके नहीं आ रहे हो तो भी हम कुछ तो मानेंगे। क्या मानेंगे हम? हम प्रीमियम फॉर गुडविल, क्योंकि प्रीमियम फॉर गुडविल अब मेरे पास आ नहीं रहा है, उसको सब्सटीट्यूट कर देंगे। यानी यहां पे ये तो रहेगा ही, cash account debit to C's capital account, ये तो रहना ही रहना है, ठीक है, this will always be there. वो तो जो लेके आए सिर्फ उतना दिखा दिया, 40 लेके आए हमने 40 का ही हिसाब कर दिया। सर प्रीमियम का क्या करें? ठहरो जरा, रुको जरा, सब्र करो, बता रहे हैं प्रीमियम का क्या करो। प्रीमियम को अब प्रीमियम फॉर गुडविल के नाम से ना दिखाते हुए हम सीधे क्या करेंगे, we directly move on to an entry where we'll create C का करंट अकाउंट। सिंपल, चाहे फिक्स कैपिटल मेथड हो चाहे फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड हो, करंट अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा, क्योंकि वो गुडविल का जो शेयर है कैश में लाना भूल गए। तो हमने क्या कहा, भाई तेरे से वसूलेंगे। कैसे? हमने करंट अकाउंट बना दिया और आगे क्या कर दिया, to A's capital account and to B's capital account. वही चीज, वही रेशो क्या था, थ्री टू टू, सर बारह हजार ए का, आठ हजार बी का, वही काम करा है हमने, फर्क कुछ नहीं है, काम सेम है, बस यहां पे ये जो चीज थी, ये जो चीज थी, यहां हम क्या ले आए, हम ले आए सी का current account, because he has not brought it in cash, he did not bring the premium for goodwill in cash, तो हमने कर दिया तुम्हारे करंट अकाउंट को डेबिट। सीधी सीधी बात भाई, वसूलेंगे तो सही, तुम गेन कर रहे हो, गेन कर रहे हो, उसके साथ में क्या हो रहा है, फ्यूचर में जब भी प्रॉफिट्स होंगे उन प्रॉफिट्स में तुम्हें हिस्सेदारी मिलेगी बॉस, तुम्हें उसमें शेयर मिलने जा रहा है। It's as simple as that. And since you will be getting a share in the future profits, तो हमारे लिए बात क्या होगी, हमारे लिए तो नुकसान है, तो तुम्हें कंपनसेट तो करना पड़ेगा। कंपनसेशन आप करेंगे by debiting your current account. आपका करंट अकाउंट हम डेबिट कर देते हैं और आप कंपनसेशन कर दीजिए, सिंपल सी बात। अच्छा जी, अब आगे देखते हैं, एक चीज और है, एक चीज और जो आप लोगों को समझानी है वो क्या है, वो है जी हिडन गुडविल। क्या जानते हैं इसके बारे में? सबसे पहले तो मुझे ये बताओ, what do you guys know about this hidden गुडविल। सर छुपी हुई गुडविल उसी को कहेंगे हिडन गुडविल। बिल्कुल सही बात तो एकदम ठीक है, छुपी हुई, लेकिन कहां छुपी हुई? पेड़ के पीछे, बिल्डिंग के पीछे, गाड़ी के नीचे, ऐसे कहीं छुपी हुई नहीं। हिडन गुडविल का मतलब क्या हुआ? हिडन गुडविल का मतलब यह हुआ जो अपेरेंट आपको सामने दिख नहीं रही है। केस में कहीं ना कहीं गुडविल होगी, you can easily calculate that, but it is not apparently visible to you. That is what hidden means. Goodwill वैसे भी इंटेंजिबल असेट है, नेचर उसका क्या है, दिखाई नहीं देती, छू नहीं सकते, इट्स एन इंटेंजिबल असेट। तो ईदर वेज दिखाई तो नहीं ही दे रही, बस यहां पे वो छुप भी गई। अब जरा सोच के देखो, जो चीज दिखाई नहीं दे रही वो छुप भी गई तो हालत क्या होगी, ढूंढेंगे कैसे? करेक्ट है, ढूंढ सकते हैं। यही Accountancy का सबसे मजेदार काम है। हम दिखाई ना देने वाली चीजें भी अगर छुपी हुई हों उन्हें भी ढूंढ के ला सकते हैं। Let us see how. मैं कहता हूं सीज शेयर कितना है, 1/4, एंड सीज कैपिटल कितनी है, 24,000 रुपए मान लेते हैं, ठीक है। अब सारे एडजस्टमेंट करने के बाद, आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट, क्यों आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट? क्योंकि जब यार ये नया Partner आ रहा है बिजनेस में तब आपने सारे एडजस्टमेंट्स कर लिए हैं ना। वही तो हम पढ़ रहे हैं अभी कि Partner के एडमिशन के केस में क्या-क्या एडजस्टमेंट्स होते हैं, वो सारे एडजस्टमेंट हमने देखे, हमने कहा सारे एडजस्टमेंट हो गए। तो आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट्स क्या हो रहा है, एज कैपिटल रुपीस कितना, सॉरी, एज कैपिटल इज रुपीज 30,000 और बी की कैपिटल कितनी है सर, B's capital is rupees 20,000, ठीक है जी। तो 30,000 ए की है, 20,000 बी की है। अब आपको बताना है कि हिडन गुडविल कितनी है, तो अब गौर से सुनना, सॉल्यूशन क्या करते हैं हम इसका। हमें पता है सी का शेयर, सी का शेयर अभी आपने बताया सर वो है 1/4, C share is 1/4। C's capital कितनी है sir, C's capital is rupees 24,000। बहुत ही बढ़िया। अब मैं बोलता हूं, मुझे एक बात बताओ, अगर मैं सी के कैपिटल और सी के शेयर को बेस ले लूं तो फर्म की कैपिटल कितनी हो जाएगी? Firm's capital on the basis of C's capital, firm's capital based on, अरे based on C's capital कितनी हो गई? चौबीस हजार। एक चौथाई हिस्से के लिए तो पूरा हिस्सा कितना हुआ? इंटू फोर, यानी रुपीज नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। छियानवे हजार टोटल कैपिटल होनी चाहिए। हाउएवर है कितनी? फर्म्स कैपिटल नाउ या फर्म्स कैपिटल, ये तो कैपिटल शुड बी है, right? Should be firm's capital based on C's capital. Firm's capital actually कितनी है? A plus B plus C, यानी कि पचास, ओ सॉरी, यानी कि तीस प्लस बीस प्लस चौबीस is equals to how much is that? 74,000 rupees हैं, होनी चाहिए 96, है 74, तो गुडविल क्या हो गया? बाकी बचा गुडविल ही हुआ ना, क्योंकि हमने उसे इस हिसाब से बोला कि भाई टोटल इतनी होगी तो वन फोर्थ के हिसाब से तुम चौबीस हजार ले आओ, लेकिन आ तो रही है चौहत्तर ही, कि तीस बीस और उस हिसाब से चौहत्तर ही आई। तो यहां पे अब गुडविल क्या हो गई? गुडविल हो गई rupees ninety six thousand minus rupees seventy four, कि उसको कह दिया छियानवे हजार है टोटल कैपिटल, तो उस हिसाब से तुम्हारा एक चौथा हिस्सा बनता है चौबीस हजार, चौबीस हजार लेके आ जाना। फिर उसने ऐसे बैठ के दिमाग लगाया, बोलता है यार छियानवे तो बनी नहीं रही कैपिटल, तो मेरी इंक्लूड करके चौहत्तर बनती, तो छियानवे कैसे? तब हमने उसे समझाया कि भाई बाकी जो है ना, बाकी क्या है, सात, नौ में से सात गए दो, छह में से चार गए दो, यानी बाईस हजार रुपए आपकी गुडविल है जी। तो यहां से आ गई हिडन गुडविल, समझे? तो ये था पूरा case, how to understand hidden goodwill. ये है हिडन गुडविल का पूरा क्वेश्चन और पूरा कॉन्सेप्ट कि सी का शेयर है वन फोर्थ, सी की कैपिटल है चौबीस, तो हमने कहा उस हिसाब से टोटल कैपिटल क्या होगी फर्म की, वो होगी नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। ये रही नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। अगर फर्म की नाइन्टी सिक्स है, अभी है कितनी, ए की तीस हजार, बी की बीस हजार और सी की अभी चौबीस हजार हमने बता दी, तो टोटल कैपिटल है तो चौहत्तर, आप कह रहे हो होनी नाइन्टी सिक्स चाहिए, तो वो क्या, ये झोल क्या बैठा, तो यही झोल आया बाईस हजार रुपए की आपकी गुडविल। ठीक है जी। उसके बाद का ट्रीटमेंट सारा सेम है कि उसमें बी का शेयर, सॉरी सी का शेयर कितना होना चाहिए था, उस शेयर को वो कैश में लेके आया है, हम मान ही रहे हैं क्योंकि वो चौबीस हजार लेके आ रहा है, which means he is bringing his share in cash. तो उस कैश में लाए हुए शेयर को हम प्रीमियम फॉर गुडविल मानते हुए क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे amongst the old partners in their old profit sharing ratio. ठीक है, आ गया सबको? तो चाहे गुडविल बुक्स में दी हो दी हुई है तो ओल्ड पीएसआर में राइट ऑफ कर देना अमंग्स द ओल्ड पार्टनर्स। अगर दी नहीं है, वैल्यूएट करके निकाल रहे हो और उसके बाद बता रहे हो कि अच्छा वो शेयर लेके आ रहा है या शेयर लेके नहीं आ रहा, तो शेयर लेके आ रहा है तो एंट्री हो जाएगी प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट से, फिर उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। शेयर लेके नहीं आ रहा है तो एंट्री होगी नए Partner के करंट अकाउंट से और उसके बाद उसका डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा amongst the old partners in their sacrificing ratio. ठीक है जी, चलिए अब इसके आगे हमने गुडविल का सारा ट्रीटमेंट पढ़ लिया इन केस ऑफ एडमिशन। उसके बाद हमें क्या देखना है सर? हमें देखना है ट्रीटमेंट ऑफ अक्यूमुलेटेड, ओहो, treatment of accumulated profits and losses, ये देखना है जी हमें। अब treatment of accumulated profits and losses क्या आए, क्या क्या है अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड लॉसेस, ये प्रॉफिट्स ये लॉसेस, उस दिन भी बताया था। General reserve, capital reserve, workman compensation reserve, investment fluctuation reserve. यहां पे क्या है? Debit balance of P and L, और क्या है? एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट। ये आपके अक्यूमुलेटेड लॉसेस हो गए, प्रॉफिट्स भी आ गए और लॉसेस भी आ गए। ठीक है, ट्रीटमेंट क्या होता है सर? ट्रीटमेंट सिंपल सा होता है। रिकंस्टिट्यूशन का कोई सा भी केस हो, whether it is change in PSR among existing partners, whether it is change in PSR at the time of admission, यानी एडमिशन हो रहा है नए Partner का, चाहे रिटायरमेंट हो चाहे डेथ हो, अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड लॉसेस का ट्रीटमेंट सेम है। Accumulated profits distributed amongst the old partners in their old profit sharing ratio. Accumulated losses written off amongst the old partners in their old profit sharing ratio. Treatment same. ये तब अगर बैलेंस कैरी फॉरवर्ड नहीं करने, जो बैलेंस शीट बनेगी आफ्टर रिकंस्टिट्यूशन उसमें ये बैलेंसेस नहीं दिखाने हैं, तो ट्रीटमेंट हम क्या करते हैं, इसका ट्रीटमेंट करते हैं राइट ऑफ कर दो या डिस्ट्रीब्यूट कर दो amongst the old partners in their old PSR। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे यहां, हम यहां लिखते हैं accumulated P and L, profits and losses, ऐसे ही लिख देते हैं। ठीक है, ट्रीटमेंट्स हो गए जी दो। क्या क्या हुए दो ट्रीटमेंट? पहला ट्रीटमेंट क्या है अपना सर? पहला ट्रीटमेंट है when balances are not carried forward. तो हम क्या करते हैं, जब बैलेंस कैरी फॉरवर्ड नहीं करते, और यहां पे मैं क्या लिखूंगा, when balances are carried forward, है ना। ये दो ट्रीटमेंट है कि भाई balances are not carried forward and balances are carried forward. तो अब यहां पे हम ट्रीटमेंट क्या लिखें भाई, जब बैलेंस कैरी फॉरवर्ड कर रहे हो और बैलेंस कैरी फॉरवर्ड नहीं कर रहे, जब नहीं कर रहे तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स के लिए comma written off amongst old partners in old PSR। और यहां पे क्या लिखें, यहां पे लिखेंगे distributed comma written off among partners in their sacrificing comma gaining ratio. In fact यहां मैं क्या कहूंगा, यहां मैं डिस्ट्रीब्यूटेड रिटर्न ऑफ भी नहीं बोलूंगा, इसको मैं क्या बोलूं, इसको मैं कहूंगा ये हटा के सीधा सीधा मैं बोलूंगा एडजस्टेड, क्योंकि ये जो एंट्री होती है, ये जो एंट्री है सैक्रिफाइसिंग गेनिंग रेशियो वाली, इसे कहा ही जाता है एडजस्टमेंट एंट्री। ये एडजस्टमेंट एंट्री ही होती है कि जो सैक्रिफाइस कर रहा है वो क्रेडिट हो जाएगा, नया Partner गेन कर रहा है उसे हम कर देंगे डेबिट, बैलेंसेस हमारे बुक्स में as it is carry forward होके दिखते रहेंगे। ठीक है जी, तो ये हमारा ट्रीटमेंट रहा अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड लॉसेस से रिलेटेड। अब इसके बाद क्या आता है, सोचो सोचो, गौर फरमाओ, ध्यान दो, क्या होगा इसके बाद। इसके बाद आएगा जी after we are done with this, जब हम अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड लॉसेस अब देख चुके हैं तो उसके आगे ट्रीटमेंट आता है हमारा ये, जी हाँ बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का। हमारा अगला ट्रीटमेंट है revaluation of asset and reassessment of liabilities. वाह, ऊपर की लाइन रेड है, नीचे की लाइन ग्रीन है, अच्छी बात है, बढ़िया है, पता चल गया। एक असेट की बात कर रहा है, दूसरी लायबिलिटी की बात कर रहा है। ठीक है, अब यहां पे भी हमारे पास होते हैं क्या, we have two ट्रीटमेंट्स। दो ट्रीटमेंट्स हमारे पास हैं, ठीक है। दो ट्रीटमेंट्स हमारे पास क्या आए, एक जब revaluation account is opened, revaluation account opened, और यहां क्या लिखें भाई, यहां अगर ओपन हो रहा है तो यहां क्या होगा, रिवैल्यूएशन अकाउंट नॉट ओपन्ड, नहीं खोलना है मुझे कोई भी रिवैल्यूएशन अकाउंट। एक जगह मैंने रिवैल्यूएशन अकाउंट ओपन करा है, यहां पे मैं रिवैल्यूएशन अकाउंट नहीं ओपन करना चाह रहा, तो ट्रीटमेंट क्या होगा, जहां रिवैल्यूएशन अकाउंट ओपन करा है वहां क्या करेंगे, असेट इंक्रीज होगी तो असेट को डेबिट कर देंगे क्योंकि असेट की इंक्रीज डेबिट होती है, असेट डिक्रीज होगी तो असेट की डिक्रीज को क्रेडिट कर देंगे। दोनों केसेस में कॉरेस्पॉन्डिंग ऑपोजिंग अकाउंट क्या होगा, रिवैल्यूएशन अकाउंट। यानी when an asset increases your entry will be asset account debit to revaluation, asset decrease होगी तो revaluation account debit to asset. Liability में उल्टा कर दो, लायबिलिटी इंक्रीज होती है तो क्रेडिट होती है, यानी एंट्री हो जाएगी revaluation account debit to liabilities, और लायबिलिटी को डिक्रीज करने के लिए डेबिट करना पड़ता है तो हम एंट्री करेंगे liability account debit to revaluation. ठीक है, अब रिवैल्यूएशन अकाउंट बन गया, उसमें होगा या तो प्रॉफिट या तो लॉस, जो भी हो। अगर रिवैल्यूएशन अकाउंट ओपन किया है तो ट्रीटमेंट क्या होगा, रिवैल्यूएशन अकाउंट ओपन करने के केस में the treatment will be what, what would be the treatment, क्या होगा जी ओपन करने के केस में ट्रीटमेंट? ट्रीटमेंट होगा प्रॉफिट या loss on revaluation will be distributed या रिटन ऑफ। वैसे प्रॉफिट एंड लॉस को हम डिस्ट्रीब्यूटेड ही बोल देते हैं क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस तो डिस्ट्रीब्यूट ही होता है, राइट ऑफ नहीं कहते, हम कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड। ठीक है, amongst old partners in old PSR। ठीक है, प्रॉफिट या लॉस जो भी हो रहा है रिवैल्यूएशन पे उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा amongst the old partners in their old PSR। चल लेते हैं जरा इधर, जब रिवैल्यूएशन अकाउंट ओपन नहीं करते, यहां पे अब मैं प्रॉफिट और लॉस ऑन रिवैल्यूएशन नहीं लिखता, यहां पे मैं लिखता हूं net effect of revaluation, net effect of revaluation will be adjusted amongst all partners, ये ध्यान रखिएगा, in their Sacrificing comma gaining ratio. Net effect of revaluation will be adjusted amongst all the partners in their sacrificing gaining ratio. अब ये net effect of revaluation कैसे आएगा? कोई असेट बढ़ रही है प्लस दिखा दो, कोई असेट कम हो रही है माइनस दिखा दो। नेट में जो होगा सारा प्लस माइनस करके, जिसे आप अकाउंट में जब निकालते हैं तो, तो बोलते हैं प्रॉफिट या loss on revaluation. Tabular format में जब आप निकालेंगे तो बोलेंगे नेट इफेक्ट ऑफ रिवैल्यूएशन। तो if it is a positive effect और is a negative effect, your entry will be passed adjusting entry. Adjusting entry क्या हुई? अगर प्रॉफिट है तो gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital in their gaining and sacrificing ratio. अगर लॉस है तो क्या एंट्री हो जाती है इसकी reverse, sacrificing partners capital account debit to gaining partners capital account in their sacrificing and gaining ratio. ठीक है, तो हम अभी तक ऑलमोस्ट सारे कॉन्सेप्ट रिलेटेड टू एडमिशन देख चुके हैं बहुत अच्छे तरीके से। आप लोगों ने बहुत बढ़िया तरीके से ये देख लिया कि भैया एडमिशन के केस में जो जो हमें एडजस्टमेंट करने थे, यानी कि कैलकुलेशन ऑफ न्यू पीएसआर हमने देखा, ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल हमने देखा, वैल्यूएशन हम चैप्टर 2 में स्टडी कर चुके हैं, ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल हमने देखा इंक्लूडिंग द कैलकुलेशन या finding out of hidden goodwill, वो भी हमने देख लिया। फिर हमने देखा क्या ट्रीटमेंट होगा अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड लॉसेस का, अगर बैलेंस कैरी फॉरवर्ड करना है या नहीं करना। आप चाहते हैं कि पूरी तरह से खत्म कर दिए जाएं रिजर्व सारे लॉसेस जो हैं वो भी, तो हम क्या करते हैं, हम जी पास कर देते हैं एक एंट्री जहां हम उसको डिस्ट्रीब्यूट या राइट ऑफ करेंगे amongst the old partners in their old PSR. However अगर हमें एडजस्टमेंट एंट्री पास करने, यानी हम चाहते हैं कि ये बैलेंस रिकंस्टिट्यूटेड फर्म जो है, रिकंस्टिट्यूशन के बाद जो फर्म बन रही है उसकी बैलेंस शीट में ये बैलेंसेस शो हो, तो उस केस में हम एडजस्टमेंट एंट्री पास करते हैं जहां सारे पार्टनर्स इन्वॉल्व होंगे गेनिंग और सैक्रिफाइसिंग। तो एडजस्टमेंट एंट्री पास होगी गेनिंग और सैक्रिफाइसिंग रेशियो के बेसिस पे। इसी तरीके से हमने पढ़ा रिवैल्यूएशन के बारे में। अगर रिवैल्यूएशन अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो क्या किया जाएगा, प्रॉफिट या लॉस जो भी निकल के आता है distributed amongst the old partners in their old PSR. Whereas if you are not opening the revaluation account, tabular format में अगर आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो नेट इफेक्ट ऑन रिवैल्यूएशन को हम ट्रीट करेंगे, एडजस्ट करेंगे amongst all the partners in their sacrificing comma, uh, sorry oblique gaining ratio. ठीक है, तो अब, अब समय आ गया है लास्ट एंड फाइनल एडजस्टमेंट की तरफ बढ़ लेने का। लास्ट एंड फाइनल एडजस्टमेंट अपना क्या है जी? लास्ट एंड फाइनल एडजस्टमेंट है अपना related to adjustment of capital.
एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल। अब एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल भी टेक्निकली दो तरीके से किया जा सकता है। एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल दो तरीके से होगा। पहला एडजस्टमेंट क्या होगा? पहला एडजस्टमेंट होगा क्या कि हम नए Partner को बोलते हैं कि भाई तुम इतनी कैपिटल लेकर आओ, ठीक है। हम क्या कहते हैं? हम उसे कहते हैं हमारी यानी ओल्ड पार्टनर्स की कैपिटल इतनी है, तुम उस हिसाब से इतने हिस्से के लिए इतनी कैपिटल ले आओ, which loosely translates to new partners, अरे new partners capital is based on the capitals of old partners, the capitals of old partners. यहां पे क्या केस हो गया? यहां पे केस हो गया ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल, यानी पुराने जो Partner हैं, old partners capitals are adjusted as per new partners capital. फर्क समझे आप? फर्क ये हुआ कि इस केस में तो हम नए Partner को कह रहे हैं कि बात सुनो, हम पहले से हैं, हमारी टोटल कैपिटल इतनी है, तुम एक काम करो उस हिसाब से भाई हमारा ये हिस्सा, जैसे अभी पीछे हिडन गुडविल के लिए निकाला था अपन ने, सेम चीज हम कहेंगे दो Partner हैं three is to two share के लिए, थ्री इज टू टू का शेयर है, तुम वन फोर्थ शेयर के लिए आ रहे हो तो बाकी बचा शेयर क्या हुआ थ्री फोर्थ। तो उस बेसिस पे मैं आपको बता सकता हूं कि total capital of the firm क्या हो रही है। हम दोनों की कैपिटल अगर एक्स है, the total of our capital is X, A and B की कैपिटल टोटल एक्स है, तो पूरी फर्म की कैपिटल क्या होगी? इनका शेयर कितना है? थ्री फोर्थ है, थ्री फोर्थ शेयर मिलेगा after admission of the new partner. तो हम सी को बोल सकते हैं ना कि तुम्हें कितनी लेके आनी है, तो टोटल फर्म की कैपिटल उसमें से हमारी ऑलरेडी इतनी है, तुम बाकी बची हुई लेके आ जाओ, बात खत्म। ठीक, यहां वाला केस क्या है? यहां वाला केस है old partners capitals are adjusted as per new partners capital, कि नया Partner कहता है मैं एक चौथाई शेयर के लिए चालीस हजार लेके आ रहा हूं, तो भैया एक चौथाई शेयर के लिए चालीस हजार लेके आ रहे हो, मतलब टोटल फर्म की कैपिटल क्या हुई? टोटल फर्म की कैपिटल हो जाएगी इस हिसाब से एक लाख साठ हजार। अगर वो चार में से एक हिस्से के लिए चालीस हजार ला रहा है तो चारों हिस्से कुल मिला के हो गए एक साठ के। अब एक साठ की जो कैपिटल है उसमें फिर हम कहते हैं कि तुम्हारा हिस्सा इतना, तुम्हारा हिस्सा इतना, मेरा हिस्सा इतना।
तो हम बताते हैं कि भैया इस टोटल कैपिटल का इतना तुम्हारा ए का, इतना बी का और सी तो मैं ला ही रहा हूं चालीस हजार। फिर हम देखेंगे कि ए की अभी कितनी है और बी की अभी कितनी है और उनको करनी कितनी है, उस हिसाब से इधर they will bring in more capital और दे विल विड्रॉ कैपिटल। अभी हम ये दोनों cases with the help of an example देखते हैं फटाफट से, ठीक है। तो हम देखते हैं ये दोनों एग्जाम्पल्स, अ, दोनों cases with the help of an example. तो हमारा पहला केस क्या है? केस फर्स्ट, जब हम क्या कह रहे हैं, new partners, new partner to bring capital based on old partners capital, old partners capitals, ठीक है। मतलब नया Partner कैपिटल लेके आएगा पुराने पार्टनर्स की कैपिटल के बेसिस पे, हम ये बात बोल रहे हैं यहां। तो इसको कैसे कैलकुलेट करें? सिंपल सी बात है, एडमिशन हुआ उसके बाद आपने सारे एडजस्टमेंट्स कर लिए, एडजस्टमेंट्स कर लिए, आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट्स, यहां पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट सब कुछ हो चुका, गुडविल का ट्रीटमेंट हो गया, अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड लॉसेस का ट्रीटमेंट हो गया, आपने रिवैल्यूएशन का ट्रीटमेंट भी कर दिया है, उस सब के बाद after all adjustments A's capital is how much? Sir A की कैपिटल है अड़तालीस हजार रुपए, ठीक है। बीस कैपिटल कितनी है सर? बी की कैपिटल है बत्तीस हजार रुपए। तो यहां मैं अगर प्लस कर दूं तो मुझे फर्म कैपिटल पता चल गया। फर्म कैपिटल नहीं बोलेंगे अभी इसको, तो अभी इनकी टोटल कैपिटल कितनी है sir? Total capital is rupees eighty thousand, ठीक है। चलो यहां तक तो हमारे पास डेटा है। अब मैं क्या बोल रहा हूं, सी का शेयर क्या है सर? सी को हम वन फोर्थ शेयर दे रहे हैं, एक चौथाई हिस्सा, ठीक है। C is being given one fourth share, all right fine. Remaining क्या रह गया? Remaining share is equals to one minus one by four यानी थ्री फोर्थ, तीन चौथाई रह गया। तीन चौथाई हिस्से के लिए कैपिटल अस्सी हजार है कुल, तो total capital of the firm क्या हुई? Total capital of firm Based on old partners, old partners capitals and their remaining share. उनके बाकी बचे शेयर के बेसिस पे कितनी हो गई? रुपीज एटी थाउजेंड। अब पूरा अगर निकालना है तो इस रेशो का उल्टा कर दो, यानी इंटू फोर बाय थ्री, ठीक है। एक minute, sorry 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 sorry, ये वन फोर्थ नहीं, वन फोर्थ में थोड़ा कैलकुलेशन हमारे लिए गड़बड़ा जाएगा। Let us make this one fifth, alright. ये वन फिफ्थ कर देते हैं, वन फिफ्थ में कैलकुलेशन सही रहेगी। तो वन माइनस वन फिफ्थ है, दिस बिकम्स फोर फिफ्थ, ठीक है। ओहो, वन माइनस वन फिफ्थ, ओके, ये आ गया हमारे पास four fifth. Calculation point of view से हमारे लिए आसान रहे ऐसा, ठीक है। फोर बाय फाइव, हम्म, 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 हम्म। चलो जी, ओ सॉरी, ये फाइव बाय फोर हो जाएगा, फिर इसको रिवर्स करेंगे तो ठीक, ये आता है five by four which comes to rupees कितना, चार से अस्सी गया बीस हजार, बीस हजार इंटू पांच भैया एक लाख। तो फर्म की टोटल कैपिटल होनी चाहिए एक लाख, उसमें से अस्सी हजार ऑलरेडी किनकी है, ए और बी की। तो सीज कैपिटल क्या हो गया, सीज कैपिटल हो जाता सीधा सीधा सर इस एक लाख में से ना माइनस कर दो कितना, जो इनका अस्सी हजार है ऑलरेडी बना हुआ, ये माइनस करते ही कितना निकल के आ गया सर, ट्वेंटी थाउजेंड। तो सी को बोलिए बीस हजार तो कैपिटल लेके आ जा बेटा, ठीक है। सी कहेगा ओके सर जी डन। अब आगे बढ़े, अब हम बात करें अपने नेक्स्ट पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है सर, नेक्स्ट पॉइंट हमारा होने वाला है, हम्म, चलो तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या होने वाला है सर, नेक्स्ट पॉइंट आपने कहा था जब केस टू, केस टू क्या है सर, केस टू है जब नए Partner की कैपिटल के बेसिस पे पुराने पार्टनर्स की कैपिटल एडजस्ट करनी हो, old partners capitals adjusted based on new partners कैपिटल, ठीक है, पुराने पार्टनर्स की कैपिटल एडजस्ट करें। अब हमने मौका दिया, मौका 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 मिला नए Partner को, तो नए Partner के बारे में हम क्या कह रहे हैं भाई, नए Partner का अब यहां पे हम बोलते हैं सी का शेयर कितना है sir, C share is 1/4 और C's capital is rupees 80,000। ये हमारे पास केस है। तो on this basis, based on C's capital and his share, the firm's capital, firm की capital, firm's capital will be कितनी हो जाएगी, 80,000 एक चौथाई हिस्से के लिए है सर, तो चार हिस्सों के लिए कितनी हो गई, 80 इंटू चार, याद है 8 की टेबल, 3,20,000 रुपए सर, बिल्कुल सही जवाब। अब 3,20,000 रुपए पूरी फर्म की कैपिटल है। हम कह रहे हैं न्यू रेशो क्या है, न्यू पीएसआर इज 2:1:1, 2 1 3 और 1 4, तो उस बेसिस पे ए की कैपिटल क्या होगी, एस कैपिटल कितनी हो जानी चाहिए, एस कैपिटल हो जाएगी सर 3,20,000 इंटू 2/4, कितना हो गया, ए की कैपिटल सर 1,60,000, सीधी सीधी। बीस कैपिटल क्या हो गई सर, बी की कैपिटल हो जाएगी वही 3,20,000 टोटल फर्म की कैपिटल इंटू 1/4। वैसे भी हमें पता है 1/4 80,000 ही आएगा, क्योंकि सी की कैपिटल हमें पहले से ही पता है। अब सी's कैपिटल तो हम डायरेक्टली यहां लिख सकते हैं, है ना, C's capital is equals to rupees eighty thousand. अब ये हमने निकाल दी कि इतनी होनी चाहिए। अब अगर मान लो इसकी कैपिटल कितनी है, इसकी 1,80,000 है, ये तो सॉरी ये तो न्यू है, न्यू कैपिटल। ओल्ड क्या है, ओल्ड है जी इनकी तो 1,80,000 और इन भाई साहब की क्या है, इनकी है जी 60,000। तो अब क्या होगा, ए विड्रॉ कर लें, क्योंकि इनके पास एक अस्सी है, होनी चाहिए एक साठ। ए से बोलेंगे 20,000 निकाल के ले जाओ बेटा। और बी को क्या कहेंगे, बी को कहेंगे भाई तुम्हारी होनी चाहिए 80,000 और तुम्हारी है अभी 60,000, 20,000 तुरंत जमा करो।
Bring that much amount as new capital. समझ गए? तो ये दो केसेस हैं हमारे पास एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल के in case of admission of a new partner. हम ये कह सकते हैं कि भाई नए Partner की कैपिटल के बेसिस पे पुराने पार्टनर्स की कैपिटल भी एडजस्ट करवाई जा सकती है, या फिर पुराने पार्टनर्स की कैपिटल के बेसिस पे हम नए Partner को कह सकते हैं कि भाई तुम्हें इतनी कैपिटल लेकर आना बहुत जरूरी है, अत्यंत आवश्यक है। सही है? दोनों केसेस आपके सामने आ सकते हैं, both the cases are possible. दोनों में से मतलब एक साथ नहीं आएंगे, ऐसे मत करना, ये मत समझना कि नए Partner को पहले बोले कि भाई पुरानों के बेसिस पे तुम अपनी नहीं ले आओ और फिर पुरानों को बोलेंगे नए के बेसिस पे पुरानी एडजस्ट कर दो। दोनों केसेस नहीं होंगे, you will be given either और, या तो ये या फिर ये। ठीक है, चलिए, तो Admission of a Partner का जो चैप्टर है उसके बारे में जो जो कुछ भी हमें पढ़ना था, जो जो ट्रीटमेंट्स हमें देखने थे, तुरंत फुरंत हमने वो देख लिए हैं। बाकी ट्रीटमेंट्स अगर आपको रिलेट करना है कि भाई रिवैल्यूएशन अकाउंट से रिलेटेड सर जरा ट्रीटमेंट, तो आप कहां चेकआउट कर सकते हैं, हमारे चैप्टर 2 के One Shot में। वहां पे आपको रिवैल्यूएशन का पूरा ट्रीटमेंट मिलेगा, वहां पे आपको अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड लॉसेस से रिलेटेड सारे ट्रीटमेंट्स भी बहुत अच्छे से कराए गए हैं। ठीक, तो चेकआउट करना मत भूलेगा चैप्टर नंबर 2 का हमारा One Shot. This was chapter number 3 one shot. And with that being said, हम बढ़ चलते हैं अपनी इंफॉर्मेशन, जो पोर्शन होता है of the video. Informational portion क्या है? सबसे पहला, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारा ऐप इजीली ऐप अवेलेबल है गूगल प्ले स्टोर पे। तो करना क्या है, प्ले स्टोर पे जाके फटाफट से डाउनलोड कीजिए हमारा इजीली ऐप। जैसे ही ऐप इंस्टॉल हो, please click on the app, you will be welcomed by our friendly user welcome screen, जहां पे एज ए न्यू यूजर आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप करना होगा, क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करना होगा। बढ़ चलेंगे आगे तो वहां आपसे कुछ इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए होगी हमारी इंफॉर्मेशन गैदरिंग स्क्रीन। बेसिक इंफॉर्मेशन, जिसमें से सबसे प्राइमरी इंफॉर्मेशन है आपकी लोकेशन। प्लीज मेक श्योर कि आपके डिवाइस का लोकेशन ऑन हो, क्योंकि लोकेशन बेसिस पे ही भेजा जाएगा आपको ओटीपी। लोकेशन ऑटो डिटेक्ट नहीं होती है तो घबराइए मत, you can always enter it manually. 6 digit का ओटीपी आते ही उसे वेरीफाई करवाइए। वेरीफाई करवा के बस इतना बता दीजिए कि कौन सी क्लास की पढ़ाई करना चाहते हैं। There are a plethora of courses available. You will select class 11th and 12th. Here on, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा Class 12th का हमारा कोर्स है जी, तो Class 12 सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे बता दीजिएगा कि हम 12वीं के बच्चे हैं, तैयारी कर रहे हैं 2024 के हमारे सेशन के बोर्ड्स की, 23-24 का जो सेशन है उसकी तैयारी कर रहे हैं। और जैसे ही आप यहां नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, आप आ जाते हैं हमारे यूजर प्रोफाइल स्क्रीन पे। इस प्रोफाइल स्क्रीन पे जैसा कि आप देख सकते हैं, 4 कोर्स सब्जेक्ट कॉमर्स के अवेलेबल हैं।
इंडिविजुअली सेलेक्ट करना चाहें तो इंडिविजुअली सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरी राय मानिएगा सेलेक्ट कीजिएगा एक साथ ऐड टू कार्ट। अब अगर एट ट्रिपल नाइन की वैल्यू देख के आपके मन में थोड़ा सा संशय या थोड़ी सी घबराहट उत्पन्न हुई है तो घबराइए मत। कार्ट में जाके आपको एक ऑप्शन मिलेगा कूपन अप्लाई करने का। कूपन अप्लाई करना है आपको फ्रीजिली, यानी F R triple E A Z I L Y. ये फ्री भी है, ये फ्रीज भी कर देगा। क्या फ्रीज कर देगा? ये जो चार डिजिट्स हैं, इन चारों डिजिट्स को फ्रीज करके गायब भी कर देगा। That is the magic of the coupon Freezily. उसके साथ ही आपका ये पूरा course available to you at the lowest price of zero rupees for all our amazing and wonderful students. That is the Easily promise. चलिए जी, तो उसके साथ ही एक इंफॉर्मेशन और आपको देना चाहूंगा, वो ये कि जैसा आप जानते हैं हमारा चैनल Commerce Eazily लेके आया है regular batches, that is Uday 2.0 for our class 11 students and Shikhar 2.0 for our class 12 students. तो रेगुलर बैचेस में किसी भी तरह का, या आप रिवीजन के दौरान भी अगर किसी तरह की कोई भी समस्या फेस कर रहे हैं तो घबराइए मत। रेगुलर बैचेस में इन सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस प्लेलिस्ट्स में अवेलेबल हैं। All you have to do is go on to our channel Commerce Easily और वहां पे प्लेलिस्ट में जाके सेलेक्ट कर लीजिए जो भी सब्जेक्ट है, जो भी बैच है। क्लास इलेवेंथ के बच्चे देखेंगे हमारा उदय 2.0 बैच, Class 12 के बच्चे देखेंगे हमारा Shikhar 2.0 batch. All, all, uh, subjects, all chapters have been covered in these batches. और ये क्लासेस लाइव भी चल रही हैं अभी, जैसा कि आपके पीछे आपको टाइम टेबल दिख रहा है। बस इस टाइम टेबल में हल्का सा एक चेंज है। The Uday batch is going live at 8 PM. The Shikhar batch goes live at 7 PM every day. हर दिन कक्षा 11वीं रात 8 बजे, कक्षा 12वीं शाम 7 बजे आपके सामने लाइव होते हैं। टाइम टेबल बिल्कुल जैसा कि आपको दिख रहा है, चाहिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और कहीं अच्छी जगह स्टोर करके रख लीजिएगा जहां आपकी बार-बार नजर पड़ती रहे। इसी के साथ आज का हमारा One Shot सेशन मैं रोकता हूं यहीं पे। सबसे पहले आपका बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे चैनल के साथ बने रहने का और इस One Shot क्लास को इतनी अच्छी तरीके से एंजॉय करके पढ़ने का। जस्ट प्लीज मेक श्योर कि इस One Shot क्लास के साथ आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। If you have any doubts, you have multiple ways of reaching us. सबसे पहले मैं शुक्रिया कहना चाहूंगा आप सभी का फॉर ज्वाइनिंग अस, और साथ में एक चीज प्रैक्टिस करते रहना, रिवाइज करते रहना और ये सब कुछ अपनी प्यारी सी मुस्कान के साथ करते रहिएगा। हमसे जुड़ने के लिए क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हैं, you will get information about our YouTube channel. We are also available on Telegram. Telegram पे हमारा चैनल है Commerce Eazily, आप वहां भी हमसे जुड़ सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट अगर आपके मन में है, क्लास 11th एंड Class 12 के students please ask us on our Telegram channel. You can also ask your doubts exclusively on our app, the Easily app.
We are also available on WhatsApp. WhatsApp पे हमारा चैनल है easily learn with a smile, तो प्लीज उसे भी फॉलो कीजिएगा for interesting updates and fresh news about everything easily. ठीक है जी, चलिए तो मिलेंगे बहुत ही जल्द आप लोगों को अगले सेशन के साथ। मैं लेके आऊंगा आप लोगों के लिए one shot of our chapter number 4, that is retirement and और डेथ ऑफ a Partner. ठीक है जी, तो तब तक के लिए करना क्या है, प्रैक्टिस करते रहना, रिवाइज करते रहना है, One Shot में पूरा चैप्टर क्लियर भी करते रहना है। और चलते चलते बस यही कहना चाहूंगा कि ध्यान रखिए अपना, अपनों का और अपनी सेहत का। This is me, your accountancy mentor, signing off and saying bye bye, tata and love you all.
Preview.